नमस्ते, नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel revision classes में। साथियों, मैं सुनील सन्नी आज के एपिसोड में मैं बताऊंगा साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 के बारे में कि साहित्य अकादमी पुरस्कार क्या है, साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है किन किन क्षेत्रों में दिया जाता है और 2023 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से किन्हें सम्मानित किया गया है। तो आइए साथियों, अगर अभी तक हमारे इस YouTube channel revision classes पर नए हैं तो आज ही सब्सक्राइब करें तथा साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा लाभ पहुंचा सकें। तो आइए साथियों देखते हैं साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023। साहित्य अकादमी पुरस्कार क्या है इसके बारे में जानेंगे। साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है साहित्य की दुनिया में उनके योगदान के लिए लेखकों को दिया जाने वाला सर्वोच्च तथा महान सम्मान है। साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है साहित्य की दुनिया में, साहित्य की दुनिया में उनके योगदान के लिए लेखकों को दिया जाने वाला सर्वोत्तम, सर्वोच्च तथा महान पुरस्कार है। यह लेखकों को दिया जाता है। अब आइए साथियों देखते हैं कि वर्ष 2023 में कितनी भाषाओं, तो 24 भाषाओं में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिए जाने की घोषणा 20 दिसंबर 2023 को कर दी गई है। वर्ष 2023 में कितनी भाषाओं में, तो कुल टोटल 24 भाषाओं में जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है। कब की गई है, तो 20 दिसंबर को। आगे देखेंगे साथियों कि इस वर्ष 9 काव्य यानी कि 9 काव्य संग्रह, 5 कहानी संग्रह तथा 6 उपन्यास, 3 निबंध और एक साहित्यिक अध्ययन को साहित्य अकादमी पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है। क्या क्या है, तो 9 काव्य संग्रह है, 5 कहानी संग्रह है, 6 उपन्यास है, 3 निबंध हैं तथा एक साहित्यिक अध्ययन को जो है इस 2023 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट साथियों ये जानेंगे कि पुरस्कार की राशि कितनी है। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 में जो है इसकी राशि कितनी आवंटित, इसके लिए कितनी राशि आवंटित की गई है, तो ये राशि जो है कुल टोटल 1 लाख रुपये हैं। कितने हैं, साहित्य अकादमी पुरस्कार की राशि क्या है? तो साहित्य अकादमी पुरस्कार की राशि कुल एक लाख रुपये है। यानी कि जिस व्यक्ति को साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है उनको एक लाख रुपया दिया जाता है। अब देखेंगे साथियों कि 24 भाषाओं में जो पुरस्कार साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है, 24 भाषाओं में जितने भी लेखकों को, उनमें से जो परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है उन सभी भाषाओं में देखेंगे कि किन किन लेखकों को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। तो आइए साथियों देखेंगे फिर से कि भाषा किस भाषा के लिए किस लेखक को दिया गया है तथा उनके, उनका शीर्षक क्या है, यानी कि क्या, कौन, किस उपन्यास, किस रचना के लिए दिया गया है। तो आइए साथियों देखेंगे हिंदी। हिंदी के लिए संजीव को दिया गया है। हिंदी भाषा में जो है संजीव को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। उनका शीर्षक है, उनका एक उपन्यास है मुझे पहचानो। मुझे पहचानो जो हिंदी भाषा में उपन्यास है उसके लिए संजीव को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। मुझे पहचानो, मैं हूँ कौन, मैं हूँ संजीव। याद रखेंगे साथियों, हिंदी भाषा के लिए, हिंदी भाषा में संजीव को मुझे पहचानो के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है अंग्रेजी भाषा। अंग्रेजी भाषा में रिक्विम इन राग, अंग्रेजी भाषा में रिक्विम इन राग जानकी यह उपन्यास है अंग्रेजी भाषा में जिन, जिसके लिए नीलम शरण गौर को सम्मानित किया गया है। अंग्रेजी भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो ये है नीलम शरण गौर। इनका एक उपन्यास है अंग्रेजी भाषा में रिक्विम इन राग जानकी, इसके लिए अंग्रेजी भाषा में नीलम शरण गौर को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट साथियों ध्यान देंगे उर्दू। उर्दू भाषा के लिए सदीक नवाब सहर को साहित्य अकादमी 2000 साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। उनका एक उपन्यास है सादिक नवाब सहर, जिनको उर्दू भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है। तो उनको किसके लिए दिया गया है? तो यह दिया गया है राजदेव की अमराई। राजदेव की अमराई एक उपन्यास है जो उर्दू भाषा में है, जिसके लिए सादिक नवाब सहर को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है।
आगे देखेंगे संस्कृत। संस्कृत भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार अरुण रंजन मिश्र को मिला है। किनको मिला है? अरुण रंजन मिश्र को, जिनको, जिनकी एक कविता है शून्य मेघनाम, शून्य मेघनम, शून्य मेघनम संस्कृत भाषा में इनकी कविता है, जिसके लिए साहित्य अकादमी 2023 से पुरस्कृत किया गया है। किनको पुरस्कृत किया गया संस्कृत भाषा में? तो वो अरुण रंजन मिश्र हैं। नेक्स्ट है तमिल भाषा के लिए। तमिल भाषा के लिए राजशेखरन को सम्मानित किया गया है। तमिल भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो वो है राजशेखरन, जिनकी कविता है नीरा वियाल। नीरा वियाल जो कि तमिल भाषा में है, इसके लिए राजशेखरन को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है पंजाबी भाषा। पंजाबी भाषा में, पंजाबी भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार से, पंजाबी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सर्वजीत साबी को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया, जिनकी कविता है मान दी चिप। मान दी चिप यह पंजाबी भाषा में है, जिसके लिए सर्वजीत साबी को साहित्य अकादमी 2023 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है साथियों मैथिली भाषा। बिहार के विद्यार्थियों के लिए यह काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान देंगे बिहार के विद्यार्थी खासकर। मैथिली भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है मैथिली भाषा में बासुकीनाथ झा को मिला है। मैथिली भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 किनको मिला है? बासुकीनाथ झा को। इनका निबंध है, इनको, इनको अपने इस निबंध बोध संकेतक, बोध संकेतक क्या है? एक निबंध है जिसके लिए बासुकीनाथ झा को साहित्य अकादमी 2023 से सम्मानित किया गया है। यह निबंध बोध संकेतन मैथिली भाषा में है। अगला है कन्नड़। कन्नड़ भाषा, कन्नड़ भाषा के लिए साहित्य अकादमी 2023 से सम्मानित किया गया इनको, जिनका नाम है लक्ष्मेश तोलपाड़ी। लक्ष्मेश तोलपाड़ी को कन्नड़ भाषा में, कन्नड़ भाषा के लिए सम्मानित किया, कन्नड़ भाषा में सम्मानित किया गया है। कन्नड़ भाषा के लिए सम्मानित किया गया है, जिनकी कृति है महाभारत अनुसंधान भारत। महाभारत अनुसंधान भारत यह एक काव्य है जो लक्ष्मेश तोलपाड़ी के द्वारा रचित है, जो कन्नड़ भाषा में है। तो कन्नड़ भाषा के लिए किनको मिला है? लक्ष्मेश तोलपाड़ी को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है 2023 में। नेक्स्ट है बंगाली। बंगाली भाषा के लिए स्वप्रमय चक्रवर्ती को साहित्य अकादमी 2023 से सम्मानित किया गया है।
जिनका उपन्यास है जबरपरी। जबरपरी उपन्यास जो है बंगाली भाषा में है, जिसके लिए स्वप्र स्वप्रमय चक्रवर्ती को 2023 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है साथियों गुजराती। गुजराती भाषा के लिए गुजराती भाषा में संदीप जोशी को सम्मानित किया गया है। किनको सम्मानित किया गया? संदीप जोशी को। किसके लिए सम्मानित किया गया है? तो इनका एक महाकाव्य उपन्यास है जिसका नाम है सैरंध्री। सैरंध्री जो है यह गुजराती भाषा में है, एक महाकाव्य उपन्यास है जिसके लिए संदीप जोशी को साहित्य अकादमी 2023 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है और यह अंतिम है असमिया। असमिया जो है यह प्रणव ज्योति डेका जी को सम्मानित किया गया है। असमिया भाषा सॉरी असमिया भाषा में जो है किनको सम्मानित किया गया, किस लेखक को, तो इनका नाम है प्रणव ज्योति डेका। प्रणव ज्योति डेका को किसके लिए असमिया भाषा में सम्मानित किया गया है, क्या कृति है इनका, तो इनका कृति है ये एक लघु कथा के लिए दिया गया है। इनको प्रणव ज्योति डेका को असमिया भाषा में एक लघु कथा के लिए दिया गया, जिस कथा का नाम है डॉक्टर प्रणव ज्योति डेका श्रेष्ठ गल्पा। डॉक्टर प्रणव ज्योति डेका डेका श्रेष्ठ गल्पा, यह लघु कथा है। साथियों मिस्टेक से एक छूट गया है, जो ये तेलुगु भाषा है। तेलुगु भाषा में रामेश्वरम काकुलू, तेलुगु भाषा के लिए जो है टी पटाभी सत्यम को दिया गया है। तेलुगु भाषा के लिए किनको दिया गया है? टी पटाभी सत्यम को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है, जो एक लघु कथा के लिए दिया गया है। इस लघु कथा का नाम है रामेश्वरम काकुलू मारिकोनी कथलू। रामेश्वरम काकुलू मारिकोनी कथलू। तो साथियों आज के एपिसोड, आज का सेशन अगर आप सभी के लिए उपयोगी हो, आप सभी को पसंद आया हो, तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।